नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल hospital naukri पर। और दोस्तों एक बड़ी अपडेट आई है Sanjay Gandhi post graduate institute of medical sciences Lucknow की ओर से। दोस्तों यहाँ पर बीएससी नर्सिंग में एडमिशन शुरू हो गए हैं लखनऊ के। दोस्तों ये यूनिवर्सिटी जैसे कि आप जानते हैं Sanjay Gandhi post graduate institute of medical sciences में। तो दोस्तों बीएससी नर्सिंग में यहाँ पर एडमिशन शुरू हो गए हैं। किस तरह से दोस्तों आपको एडमिशन लेना है, क्या प्रोसेस रहने वाला है, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन दोस्तों हम कवर करने वाले हैं वीडियो में। तो हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक ज़रूर जुड़े रहिएगा, क्योंकि दोस्तों एक बड़ी अपडेट है उन सभी कैंडिडेट के लिए जो बीएससी नर्सिंग में एडमिशन लेना चाहते थे, अभी तक नहीं ले पाए हैं। तो दोस्तों वो यहाँ पर ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि यहाँ पर किसी भी तरीके का सेट एग्ज़ाम या दोस्तों नीट के थ्रू आपका एडमिशन नहीं होना है। तो दोस्तों जो एग्ज़ाम होना है उसी के बेसिस पर दोस्तों आपका सिलेक्शन होना है। तो आइए जानते हैं दोस्तों कैसे आपको अप्लाई करना है और क्या क्या दोस्तों फीस स्ट्रक्चर आपका रहने वाला है और क्या क्या दोस्तों गाइडलाइन है जो कि यहाँ पर Sanjay Gandhi post graduate institute ने आपको प्रोवाइड की है अप्लाई करने के लिए एडमिशन प्रोसेस में। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर बीएससी नर्सिंग में यानी चार साल का दोस्तों आपका ये प्रोग्राम रहने वाला है। तो जो भी अनमेरिड कैंडिडेट है दोस्तों वो यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों जो भी लोग जिनकी एज सत्रह से चौबीस साल के बीच में दोस्तों वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं बीएससी नर्सिंग में। चार साल का दोस्तों ये आपका प्रोग्राम रहने वाला है। दोस्तों जो कॉस्ट रहने वाला है, जो फ़ी रहने वाला है ऑनलाइन एप्लीकेशन का, वो सिर्फ आपका वन थाउजेंड रुपीज़ रहने वाला है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो वन थाउजेंड रुपीज़ सिर्फ यहाँ पर दोस्तों रहने वाला है। उसके अलावा आपको कुछ भी पे नहीं करना है ऑनलाइन अप्लाई करते समय। लास्ट डेट जो है दोस्तों वो आपका आगे पीछे हो सकता है एडमिशन का, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर, तो उसमें कोई भी ऐसा प्रॉब्लम की बात नहीं है, वो आपका आगे पीछे हो जाता है। तो और दोस्तों बात करते हैं इसके बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर बीएससी नर्सिंग में टोटल 40 सीट हैं दोस्तों। 40 सीट के ऊपर एडमिशन होना है, जिसमें से दोस्तों आठ जो हैं वो अन एससी कैटेगरी में रखा गया है, सोलह अनरिजर्व में है, ओबीसी में बारह है और ईडब्ल्यूएस में दोस्तों चार है। यानी कि दोस्तों टोटल चालीस सीट पर यहाँ पर एडमिशन होना है बीएससी नर्सिंग के लिए। उसके अलावा दोस्तों जो रिजर्वेशन है वो एप्लीकेबल रहेगा यूपी के कैंडिडेट के लिए, यानी कि वो लोग जो यूपी से बिलोंग करते हैं सिर्फ उन्हीं को दोस्तों यहाँ पर रिजर्वेशन जो भी फैसिलिटी है वो मिलेंगी। उसके अलावा जो लोग यूपी के बाहर से अप्लाई करते हैं दोस्तों उन्हें यहाँ पर वो रिजर्वेशन का जो बेनिफिट है वो यहाँ पर उन्हें नहीं मिल पाएगा। तो दोस्तों ये क्लियरली मेंशन कर दिया गया है संजय गांधी मेडिकल इंस्टीट्यूट की ओर से कि दोस्तों जो रिजर्वेशन है वो यूपी के कैंडिडेट को ही मिलेगा। एलिजिबिलिटी की दोस्तों अगर हम बात करें तो एज आपकी जैसा हमने बताया सत्रह साल और चौबीस साल के बीच में होना चाहिए इकतीस दिसंबर तक। उसके अलावा दोस्तों क्वालिफिकेशन में अगर हम बात करें तो टेन प्लस टू का आपके पास दोस्तों यहाँ पर सर्टिफिकेशन होना चाहिए। उसके साथ साथ दोस्तों आपका जो ट्वेल्थ है यानी टेन प्लस टू है दोस्तों, उसमें आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश होना ज़रूरी है with at least fifty percent marks. इन चारों ही सब्जेक्ट में दोस्तों आपके एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर आप दोस्तों एस सी, ओ बी सी से बिलोंग करते हैं, ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों आपको मिनिमम फोर्टी पर फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स का होना ज़रूरी है।
उसके अलावा दोस्तों अनमेरिड कैंडिडेट जो हैं दोस्तों वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, मैरिड जो कैंडिडेट हैं दोस्तों वो यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अब दोस्तों एग्ज़ाम जो है आपका वो किस तरीके से होना है उसके बारे में दोस्तों अगर हम बात करें तो यहाँ पर दो घंटे का दोस्तों एग्ज़ाम आपका होना है, जहाँ पर आपको फाइव पार्ट यानी पांच पार्ट में दोस्तों आपको ये देखने को मिलेगा। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन यहाँ पर रहने वाले हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप की दोस्तों अगर हम बात करें तो यहाँ पर फिजिक्स में यहाँ पर ट्वेंटी रहने वाले हैं, केमिस्ट्री में twenty, biology twenty, general knowledge twenty, English twenty. तो इस तरह से दोस्तों हंड्रेड क्वेश्चन का ये आपका एग्जाम होने वाला है, यानी दो घंटे में दोस्तों आपको हंड्रेड क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना होगा, जो कि आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहने वाले हैं। अब दोस्तों जो क्वेश्चन आपके रहेंगे वो ट्वेल्थ लेवल के बेसिस पर रहेंगे, यानी ट्वेल्थ में आपने जो दोस्तों स्टडीज़ की हैं उसी के बेसिस पर दोस्तों यहाँ पर एग्ज़ाम होने वाले हैं। और जो एग्ज़ाम का मोड होगा दोस्तों वो कंप्यूटर बेस्ड रहने वाला है, यानी कि ऑनलाइन एग्ज़ाम दोस्तों ये रहने वाला है कंप्यूटर पर, जो कि S G P G I approved centre पर रहने वाले हैं। तो इंडिया में ऑलरेडी दोस्तों कई सारे सेंटर हैं, जिसमें से एक सेंटर यहाँ पर आपका लखनऊ में है। तो जो भी दोस्तों सेंटर है उन सेंटर पर ही एग्ज़ाम आपका होना है। क्वालिफाइंग मार्क्स की दोस्तों अगर हम बात करें तो अनरिजर्व में आपको मिनिमम फिफ्टी परसेंट यहाँ पर लाना है दोस्तों। वहीं S C S T O B C की बात करें तो आपको यहाँ पर मिनिमम 45 परसेंट मार्क्स लाना ही लाना है। इससे कम अगर आप लाते हैं तो दोस्तों आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो दोस्तों ये मिनिमम क्राइटेरिया भी यहाँ पर रिवील कर दिया है इंस्टीट्यूट ने कि किस तरह से आपको कितना मार्क्स लाना है और किस सेगमेंट से आपको कितने क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें फ़ीस के बारे में, कितना फ़ी आपका रहने वाला है, तो एडमिशन फ़ी दोस्तों आपका रहने वाला है फाइव थाउजेंड रुपीज़ जब एग्ज़ाम के बाद दोस्तों आपका सिलेक्शन हो जाता है। कोर्स फ़ीस की दोस्तों अगर हम बात करें ईयरली तो सेमेस्टर वाइज दोस्तों यहाँ पर रहने वाला है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में आपका जो फीस है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, सेकंड सेमेस्टर में भी आपका फ़ी जो है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है। तो सेमेस्टर वाइज दोस्तों जो आपका फ़ीस है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रहने वाला है पर सेमेस्टर अगले चार साल तक दोस्तों। उसके अलावा यहाँ पर जो सेकंड सेमेस्टर है दोस्तों एग्जामिनेशन फ़ी यहाँ पर आपका सबमिट होगा पच्चीस सौ रुपये, जो कि आपको first year, second year, third year और फोर्थ ईयर में दोस्तों आपको लास्ट सेमेस्टर से पहले सबमिट करना होगा। एनरोलमेंट फ़ीस की बात करें दोस्तों five thousand rupees one time रहने वाला है ये जब आप एडमिशन लेंगे। उसके अलावा दोस्तों अगर आप अपनी डिग्री या सर्टिफिकेट को कलेक्ट करते हैं तो वहाँ पर आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर सबमिट करना होगा किसी भी सर्टिफिकेशन को कलेक्ट करने से पहले। इसके अलावा दोस्तों अगर हम यहाँ पर कॉशन मनी की बात करें तो टेन थाउजेंड रुपीज़ दोस्तों आपका कॉशन मनी यहाँ पर सबमिट होगा, जो कि आपको फिर बाद में रिफ़ंड कर दिया जाएगा। उसके अलावा दोस्तों टोटल फ़ी अगर हम बात करें आपकी सेमेस्टर वाइज तो फर्स्ट सेमेस्टर में लगभग आपका forty thousand seven hundred fifty rupees fees रहेगा। वहीं सेकंड सेमेस्टर में दोस्तों आपका twenty eight thousand fifty rupee यहाँ पर फ़ीस रहेगा। तो ऑलमोस्ट ऐसा आप मान के चल सकते हैं दोस्तों जो फीस रेंज है आपका वो इसके बीच में रहने वाला है। तो इस तरह से दोस्तों आपका फ़ीस रहने वाला है तीन साल तक। अब दोस्तों बात करते हैं कि आपको कैसे अप्लाई करना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ऑनलाइन वेबसाइट पर जाना है Sanjay Gandhi post graduate institute of medical sciences की। दोस्तों इस यहाँ पर आपको जैसा कि आप देख पा रहे हैं अपनी स्क्रीन पर आपको ऐसा ऑप्शन मिलेगा न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन और उसके अलावा लॉगिन। तो यहाँ पर दोस्तों आपको न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा अपने स्क्रीन पर। तो यहाँ पर दोस्तों इंपॉर्टेंट यहाँ पर नोट आपको मिल जाएंगे क्या-क्या जो इन्फॉर्मेशन है आपको उसे फॉलो करना है। तो जैसा कि हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं दोस्तों, वही इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको दोबारा से रिपीट किया गया है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको फॉर्म को जो है फिल करना है, कोर्स नेम, आपका अपना नाम फिल कर देना है आपको, मिडिल नेम, लास्ट नेम, उसके अलावा दोस्तों father name, mother name, date of birth आपको पिक कर देना है और यहाँ पर आपको अनमैरिड क्लिक करना है। अगर आप मैरिड हैं तो दोस्तों आप ऑलरेडी यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। मोबाइल नंबर दोस्तों आपको ऐसा रखना है जो कि आप यूज़ में रखते हो, क्योंकि जो भी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर किया जाएगा वो मोबाइल नंबर के थ्रू ही किया जाना है। तो मोबाइल नंबर दोस्तों आपको ऐसा एक यहाँ पर एंटर करना है जो कि वहाँ पर यूज़ में रहे और आपको जो है रेगुलरली इन्फॉर्मेशन मिलता रहे, जो भी इन्फॉर्मेशन आता है इंस्टीट्यूशन की ओर से। तो जैसे ही दोस्तों आप ये इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद यहाँ पर कैप्चा को एंटर करके सबमिट कर देते हैं तो दोस्तों आपको एक लॉगिन आईडी मिल जाएगा, जिसके बाद दोस्तों फिर बाद में आपको यहाँ पर लॉगिन करना होगा उस आईडी को एंटर करके, और वहाँ से फिर दोस्तों आप अपने आदफ आगे की फर्दर जो इन्फॉर्मेशन है उसको यहाँ पर अपडेट कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपको इस फॉर्म को फिल करना है। लास्ट डेट की दोस्तों अगर हम बात करें, लास्ट डेट कब का है, तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं लास्ट डेट जो है आपका वो 12 दिसंबर है, यानी कि 12 दिसंबर तक दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन यहाँ पर बीएससी नर्सिंग के लिए। उसके बाद दोस्तों जो है वो हो सकता है बंद हो जाए या मे बी आगे बढ़ जाए, लेकिन अभी के लिए दोस्तों जो लास्ट डेट है वो 12 दिसंबर है, यानी 12 दिसंबर तक दोस्तों आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं अगर आपने अभी तक बीएससी नर्सिंग में एडमिशन नहीं लिया है। तो दोस्तों ये था आज का इन्फॉर्मेशन जो हम आपके लिए लेकर आए हमारे इस वीडियो में। आशा करते हैं दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव आपको लगा होगा। ऐसे ही और भी वीडियोज़ को देखने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और जुड़े रहिए हमारे चैनल hospital naukri के साथ।